बहुत लोगों ने मुझे कमेंट में सवाल किया है कि माता को हर दिन शाकाहारी या मांसाहारी नैवेद्य दिखाया जाता है, तो उसकी पूरी जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं, तो वीडियो पूरी देखना। हर दिन अभिषेक पूजा पूरी होने के बाद माता को साड़ी और अलंकार पहनाए जाते हैं और उस दिन जो पुजारी है उनके घर से नैवेद्य लाया जाता है। और आपको बताते हैं कि माता का नैवेद्य शाकाहारी होता है। सबसे पहले माता की आरती होती है और आरती होने के बाद नैवेद्य दिखाया जाता है। नैवेद्य में सबसे पहले माता को मीठा भात दिखाया जाता है, उसके बाद माता को पोली, भाजी, चटनी, पापड़, कोशिम्बीर का भोग दिखाया जाता है। बाद में माता को काजू बादाम का भोग चढ़ाया जाता है और नैवेद्य पूजा पूरी होने के बाद माता को पानी पिलाया जाता है और आखिर में माता को पांच पानों का बीड़ा दिखाया जाता है। नैवेद्य पूजा पूरी होने के बाद माता की धूप आरती होती है। तो इस तरह से हर दिन की पूजा होती है। माता के भक्त मटन का नैवेद्य भी लाते हैं, तो उसके पीछे भी एक रहस्य है। जब माता ने महिषासुर राक्षस का वध किया, तब माता ने महिषासुर को अपनी अंतिम इच्छा बोलने को कहा। तब उसने माता से दो वरदान प्राप्त करवा लिए। एक है माता रानी तुम्हारे नाम से पहले मेरा नाम आना चाहिए, तब से माता का नाम महिषासुर मर्दिनी है। और दूसरा वरदान, मुझे जो पसंद है वो मटन का भोग तुम्हारे पहले मुझे लगाना होगा। देवी ने तथास्तु कहा और महिषासुर राक्षस को वरदान दिया। तब से तुळजाभवानी के पैरों में मटन का भोग दिखाया जाता है। ये मटन का नैवेद्य जो केवल महिषासुर राक्षस को दिखाया जाता है। महिषासुर माता के पैरों के नीचे है, इसलिए मांसाहारी नैवेद्य माता के पैरों के नीचे जो महिषासुर है उसे दिखाया जाता है और माता को केवल शाकाहारी भोग दिखाया जाता है। इससे पहले भी हमने इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, लेकिन बहुत लोगों को समझ नहीं आया था, इसलिए वीडियो दोबारा बनानी पड़ी। तो अभी आपको समझ आया होगा कि माता का नैवेद्य शाकाहारी होता है। तो दोस्तों, आपने वीडियो को पूरा देखा इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपको आज घर बैठे माता का इतना सुंदर दर्शन हुआ तो कैसा लगा प्लीज कमेंट में बताना। तो जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करना और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।
शक्ती अवताराची सरस्वती उळे चरणी लाग्या अंबाबाई अन्यनाथाचे आई लीलावती.